Hello friends, welcome to our channel learn stock charts to earn. दोस्तों, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को विजिट नहीं किया तो चैनल पर आइए, यहाँ पे प्लेलिस्ट पे क्लिक कीजिए। प्लेलिस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैंने कैटेगरी वाइज वीडियोस अपलोड करके रखे हैं। प्लेलिस्ट का नाम देखकर भी आपको पता लग जाएगा कि वो रिस्पेक्टिव प्लेलिस्ट में किस तरह के वीडियोस है। तो आपके इंटरेस्ट के हिसाब से आप ये वीडियोस देख लीजिए। और अगर आपको चैनल पे कुछ भी मीनिंगफुल लगता है और अगर आपको लगता है कि चैनल पे जो भी हमने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है उससे आपके नॉलेज में गेन हो रहा है, तो ये आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर सब्सक्राइब करते हैं तो रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। दोस्तों, अगर आपको स्टॉक मार्केट रिलेटेड बुक्स में इंटरेस्ट है तो अमेजोन पर आकर ये मेरा नाम डाल दीजिए और सर्च पे क्लिक करने के बाद अब तक जितने भी मैंने बुक्स पब्लिश किए हैं आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पे भी हमने बेसिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने की कोशिश की है। उसके ही साथ जो अलग अलग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज रहते हैं, जैसे कि इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज, फिर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज, फिर स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज, फिर मल्टीबैगर स्ट्रेटेजीज, तो हर अलग तरह के स्ट्रेटेजीज के ऊपर, चार्ट पैटर्न्स के ऊपर और टेक्निकल इंडिकेटर्स के ऊपर हमने बुक पब्लिश करने की कोशिश की है। हिंदी में भी एक बुक पब्लिश किया है दोस्तों, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है stock market and technical analysis के बारे में। तो यहाँ पे आइए दोस्तों, और जो भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है उससे भी आप फ़ायदा लेने की कोशिश कीजिए दोस्तों। लेकिन जो भी हमने इन्फॉर्मेशन या रिस्पेक्टिव बुक्स में प्रोवाइड की है उसे आप एजुकेशनल पर्पज ही कंसिडर कीजिएगा। दोस्तों और एक बात, अगर आपको मेरा एजुकेशनल stock वॉलेट ज्वाइन करना है तो आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। stock वॉलेट में मैं हर वीकेंड में मेरी जो भी stock के ऊपर की स्टडी है आपके साथ शेयर करते रहता हूँ। जो भी हम टेक्निकल एनालिसिस करेंगे वो इक्विटी सेगमेंट के लिए रहेगा। उस टेक्निकल एनालिसिस में हम जो stock सिलेक्ट करेंगे उसके सिलेक्शन के पीछे का रीजन, उसमें हमें कहाँ पे बाय करना है, टारगेट किस तरह से कैलकुलेट करना है और हमारा स्टॉप लॉस कहाँ पे होने वाला है, इस तरह की इंफॉर्मेशन हम डिस्कस करते रहते हैं। stock वॉलेट हमारा PDF format में रहेगा और stock वॉलेट में हम जो भी इंफॉर्मेशन डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज है। दोस्तों, अगर आपको फर्दर क्वेरीज रहेंगे तो आप नीचे मैंने मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है, आप वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों और एक बात कहना चाहूँगा कि हमारा जो टेक्निकल एनालिसिस का वर्कशॉप है उसे बहुत लोगों के रिक्वेस्ट को कंसिडर करते हुए हमने वीडियो कोर्स में कन्वर्ट किया है। दोस्तों आपके सामने सिलेबस है, एक बार वीडियो को पॉज करके आप सिलेबस देख सकते हैं। और अगर आप ये पर्टिकुलर वीडियो कोर्स में इंटरेस्टेड है तो मैंने नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है, आप वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में हम diversification के बारे में इंफॉर्मेशन ले लेंगे। दोस्तों बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि स्टॉक मार्केट में नए हैं, जो कि बिल्कुल ही बिगिनर लेवल के लोग हैं, तो उनको diversification क्या होता है, portfolio management क्या होता है, रिस्क रिवॉर्ड कैसे कैलकुलेट किया जाता है, रिस्क मैनेजमेंट कैसे की जाती है, लॉस मैनेजमेंट और जो भी मनी मैनेजमेंट वगैरह जितने भी हमारे अदर पार्ट्स रहते जब भी हम ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी से कंपेयर करते तो जनरली हम क्या करने लगते हैं दोस्तों कि मार्केट में आते और ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के पीछे जाने लगते हैं। लेकिन उससे भी कुछ इंपॉर्टेंट और भी चीज़ें रहते हैं जैसे कि हम diversification, रिस्क मैनेजमेंट वगैरह भी जितने भी मैंने नाम लिए वो भी कहते हैं, उसे भी हमें फॉलो करना ही पड़ता है, तभी हम मार्केट में सक्सेस कमा पाते हैं। मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं कि जो स्ट्रेटेजी के पीछे बहुत सारे रहते हैं, यानी कि स्ट्रेटेजी के ही बारे में स्टडी करते रहते हैं, स्ट्रेटेजी को पूरा बैक टेस्टिंग करते हैं। वो ठीक है, स्ट्रेटेजी के बारे में तो स्टडी करना ही चाहिए। अगर मान लीजिए आपको स्ट्रेटेजी अच्छी भी मिल जाती है, 80% एक्यूरेसी वाली भी स्ट्रेटेजी मिल जाती है, तो भी आप उसमें ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि स्ट्रेटेजी के साथ और भी कुछ चीज़ें रहती हैं कि जिसके भी बारे में हमें इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, उसे हमें अच्छे वो इन्फॉर्मेशन के बारे में हमें अच्छे से समझ होनी चाहिए और उसे अप्लाई करने को भी आना चाहिए, तभी हमें मार्केट में सक्सेस आता है। दोस्तों वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आज की वीडियो में मैंने एक टॉपिक चूज़ किया है जिसका नाम हमने दिया है diversification. तो diversification बेसिकली होता क्या है? diversification यानी क्या दोस्तों, जब भी हम स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें एक stock में ही पूरा पैसा ना इन्वेस्ट करते हुए हमें मोर देन stocks में उसे इन्वेस्ट करना चाहिए, तो उसे हम diversification कहते हैं। यानी कि मान लीजिए कि मेरे पास कुछ 1 लाख रुपीज़ है और मुझे वो इन्वेस्ट करना है, तो मैं 1 लाख रुपीज़ एक ही stock में ना इन्वेस्ट करते हुए मैं थोड़ी स्टडी करूंगा और स्टडी के हिसाब से उसे मैं डिवाइड करके 5 stock में डाल दूंगा, 20,000 रुपीज़ पर stock, राइट। तो इसे हम diversification कहते हैं। diversification का एक बेनिफिट ये हो जाता है कि ऐसा नहीं कि हमने जो भी stock selection किया था उसमें से हर stock हमारे टारगेट तक ही जाएंगे, राइट। कोई stock हमारा स्टॉप लॉस हिट करेगा, कोई stock हमारे टारगेट हिट करेंगे। तो diversification का बेनिफिट इतना ही हो जाता है कि कोई stock स्टॉप लॉस में जाएगा, कोई stock टारगेट में जाएगा। अगर हम रिस्क रिवॉर्ड के साथ करेंगे तो डेफिनेटली हम कुल मिलाकर प्रॉफिट में ही रहेंगे। तो उसके वजह से diversification करना चाहिए, रिस्क को मिनिमाइज करने के लिए और प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए diversification करना चाहिए। हम अलग अलग stock में ट्रेडिंग करेंगे तो उससे ये हो जाता है कि कोई stock हमारा स्टॉप लॉस को भी जाएगा तो भी हम उतना डिस्टर्ब नहीं हो जाते। हमारी मेंटल जो, यानी कि कभी कभी जैसे कि हम कहते हैं ना फियर और ग्रीड, जो इमोशनल फैक्टर्स रहते हैं जो कि हमें डिस्टर्ब करते रहते हैं, तो जब भी हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है तो वो बहुत ही डिस्टर्ब करने हमें लगते हैं। तो मान लीजिए कि नंबर ऑफ stocks हमारे पास रहेंगे, कोई स्टॉप लॉस को जाएगा, कोई टारगेट को जाएगा, तो उतना डिस्टर्बेंस नहीं होता क्योंकि कुल मिलाकर हमारा portfolio प्रॉफिट में ही रहता है। तो diversification हमें करना चाहिए, यानी कि मोर देन वन stock में हमें ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। हमने यहाँ पे ऐसे भी लिखा है कि diversification कैसे करना चाहिए।
अभी इसमें अलग अलग तरीके आ सकते हैं। मान लीजिए अगर आप फंडामेंटल एनालिस्ट है और अगर आपकी फंडामेंटली स्टडी रहेगी तो आपका diversification का तरीका अलग रहेगा। कोई टेक्निकल एनालिसिस करता रहेगा तो उसका diversification का तरीका अलग रहेगा। मान लीजिए कोई क्या करता है कि सेक्टर स्पेसिफिक diversification करता है, यानी कि क्या होता है कि मान लीजिए कि मैं क्या करूंगा कि फार्मा के कुछ stock में पैसे डालूंगा, फिर IT का कोई stock देख लूंगा, फिर बैंक का कोई stock देख लूंगा, राइट। तो इस तरह से अलग अलग सेक्टर में मैं इन्वेस्ट करने का सोचूंगा, तो उसे हम सेक्टर वाइज diversification कहते हैं। कोई लोग क्या करते हैं कि कैपिटल वाइज diversification करते हैं, यानी कि कुछ stock लार्ज कैप में रहते हैं, कोई stock मिड कैप में और कोई stock स्मॉल कैप में रहते हैं। तो वो क्या करते हैं कि कोई कुछ अमाउंट लार्ज कैप stock में इन्वेस्ट करते हैं, कुछ अमाउंट मिड कैप में और कुछ अमाउंट स्मॉल कैप stocks में इन्वेस्ट करते हैं और उस तरह से वो diversification करके ट्रेडिंग करते हैं। कोई लोग जो टेक्निकल एनालिसिस करते हैं और stock selection उनका पूरी तरह से टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर डिपेंड रहता है, यानी कि चार्ट पे अगर कोई सिग्नल आएगा तो ये हम उस stock में एंट्री करेंगे। तो वहाँ पे ये मैटर नहीं हो जाता कि वो कौन से सेक्टर में काम करता है stock, या तो कौन से कैपिटल का है, यानी कि मिड कैप है या स्मॉल कैप है या लार्ज कैप है, उसका कुछ लेना देना वहाँ पे नहीं होता। हम खाली चार्ट देखते हैं और चार्ट पे अगर सिग्नल आता है तो उसमें इन्वेस्ट कर देते हैं, राइट। तो इस तरह के भी टेक्निकल एनालिस्ट रहते हैं कि जो डायरेक्टली चार्ट पे डिपेंड रहते हुए उसमें इन्वेस्ट करते हैं। तो जनरली जब भी चार्ट पे इन्वेस्ट करेंगे तो सेक्टर को नहीं देखा जाता, जनरली हम हमारे सिग्नल को देखते हैं और उसके हिसाब से हम diversification करते हैं। तो इस तरह से diversification हम कर सकते हैं। अभी यहाँ पे हमने और एक टॉपिक लिया है कि हमारा जो भी Portfolio रहता है, यानी कि जो भी हमारा डीमैट अकाउंट रहता है उसमें कितने stocks होने चाहिए। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है दोस्तों। बहुत सारे ऐसे लोग मैंने देखे कि मान लीजिए कि जब भी उन्हें कोई स्ट्रेटजी के बारे में पता लगता है, उन्हें समझ में आता है कि ये स्ट्रेटजी अच्छी तरह से काम करती है, तो वो क्या करने लगते हैं कि पहला stock लेते हैं, फिर पहले stock का टारगेट स्टॉप लॉस कुछ भी आया नहीं होता, वो वैसे ही होल्ड में रहता है, वो फिर दूसरा stock लेते हैं, तीसरा लेते हैं, फिर ऐसे करते करते 10, 15, 20 stock हो जाते हैं, उन्हें पता भी नहीं चलता कि कितना Portfolio बड़ा हो रहा है। और फिर बाद में Portfolio इतना बड़ा हो जाता है कि उनको ही वो समझ में नहीं आता कि Portfolio को हैंडल किस तरह से करें। तो कभी कभी ऐसा होता है कि stock का हमारा टारगेट तक जाता है, टारगेट हिट करता है तो भी हम प्रॉफिट नहीं बुक करते, वहां से फिर नीचे आता है, बाइंग लेवल पे आता है और फिर स्टॉप लॉस के पास जाने के बाद हमें पता लगता है कि ये stock ने टारगेट हिट करके स्टॉप लॉस पे आया है, हमने प्रॉफिट नहीं बुक किया। तो ये एक प्रॉब्लम आ जाता है कि जब भी हम मल्टीपल stocks में ट्रेडिंग करना शुरू करते हैं। तो ये एक बात हमें देखनी चाहिए, क्योंकि बिगिनर लेवल के लोग रहेंगे तो हमें मुश्किल से 3-4 stock में हैंडलिंग करने को आएगा अच्छी तरह से। हम वहाँ पे 20-20 stock में या 15-15 stock में भी हम ट्रेडिंग करेंगे, या तो आप 10 का भी देख लीजिए, 10 भी मिनिमम stock आप लेकर उसमें ट्रेडिंग करने का सोचेंगे तो भी कंफ्यूजन हो जाएगा दोस्तों। क्या होता है कि stock लेने के बाद जब भी ऊपर जाने लगता है तो हम पीसफुली देखते रहते हैं उसे, लेकिन लेने के बाद जब वो नीचे जाने लगता है ना तो फिर प्रॉब्लम आने लगता है और कहाँ पे स्टॉप लॉस है वो देखना पड़ता है, लगाना पड़ता है। और स्टॉप लॉस जैसे हिट होते हैं मोर देन, कभी कभी ऐसा होता है कि मार्केट पैनिक में रहता है और हमारे बहुत सारे stocks at a time stop loss hit करते हैं तो पूरा फ्रस्ट्रेशन में वो दिन चला जाता है।
तो इस तरह के सिचुएशंस को अवॉइड करने के लिए मैंने ये पॉइंट यहाँ पे दिया है कि Portfolio में कितने stocks होने चाहिए। तो सिंपल सा आंसर इसका यही है कि जितना भी हम हमारे कैपेसिटी के हिसाब से हैंडल कर सके उतने stock हमारे Portfolio में होने चाहिए। और बिगिनर लेवल के लोग हैं आप तो 1, 2 या मैक्सिमम 4 stock के साथ आप ट्रेडिंग करना शुरू कर दीजिए, उससे ज़्यादा मत बढ़ाइए, क्योंकि जितना ज़्यादा बढ़ाते जाएंगे उतना आपका कॉन्सेंट्रेशन स्ट्रेटेजी पे भी नहीं रहेगा और जो अदर फैक्टर्स रहते हैं उस पर भी नहीं रहेगा, और portfolio management जो रहता है यानी कि आपके Portfolio को आप खुद भी मैनेज नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए एज अ बिगिनर लेवल जब भी आप शुरुआत करते हैं तो मैक्सिमम 4 stock आपके Portfolio में रख लीजिए। अब ये जो भी मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, मैं मेरे हिसाब से बताने की कोशिश कर रहा हूँ। हर एक लोगों का, हर एक ट्रेडर्स का और हर एक इन्वेस्टर्स के अलग अलग तरीके रहेंगे, लेकिन जैसे कि मैं हर बार कहता हूँ कि मैं मेरा नॉलेज आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ, तो ये मेरे हिसाब से मैं बता रहा हूँ, ये मे भी अलग ट्रेडर के हिसाब से अलग रहेगा, राइट। आपके हिसाब से भी वो अलग हो सकता है, आपको ये डिसाइड करना है। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि Portfolio में कितने stock होने चाहिए, तो आपकी मेंटल कैपेसिटी जितनी है उतने stock होने चाहिए। अगर आप 4 stock को अच्छी तरह से हैंडल करते होंगे तो आप 4 stock ही उसमें रखिए। मान लीजिए आप 6 stock, 7 stock, 10 stock होने के बाद आपको कंफ्यूजन होने लगता है, आप टारगेट को नहीं देख पाते, स्टॉप लॉस को नहीं देख पाते, कहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है, कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है, ये कंफ्यूजन होता होगा ना, तो आप उतने stocks में ट्रेडिंग ही मत कीजिए। तो 3 से 4 stock में आप ट्रेडिंग कीजिए। उससे क्या हो जाएगा कि लिमिटेड stock आपके सामने रहेंगे, लिमिटेड stock के स्टॉप लॉस देखने हैं, लिमिटेड stock के टारगेट देखने हैं, तो हमारा जो दायरा है देखने का, जितने भी stocks हमारे सामने है वो थोड़ा कम हो जाता है, लिमिटेड हो जाता है, तो उसमें थोड़ा एक्यूरेसी बढ़ाने की संभावना हो जाती है और उसमें फ्रस्ट्रेशन भी नहीं आता, क्योंकि 4 ही stock है, राइट। चारों भी stock स्टॉप लॉस पे जाएंगे तो ज़्यादा लॉस नहीं होगा, लेकिन 10 10 20 20 stock लेकर वो स्टॉप लॉस में जाएंगे तो वो प्रॉब्लम हो जाएगा। पर हमारी स्ट्रेटेजी अच्छी है तो 4 stock के 4 stock स्टॉप लॉस में जाएंगे ऐसा हो ही नहीं सकता। मान लीजिए आपकी स्ट्रेटेजी 60-70% के एक्यूरेसी के साथ रहेगी और मान लीजिए आपका 1:2 रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रहेगा, तो मान लीजिए 50-50 का भी हम करेंगे, यानी कि 4 में से 2 स्टॉप लॉस को गए, 2 टारगेट को गए, तो भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपका 1:2 है, तो भी आप कुल मिलाकर प्रॉफिट में ही रहेंगे। तो इस तरह से आप करेंगे ना, थोड़ा पीसफुली आप कर पाएंगे कि 4 stock में ट्रेडिंग कीजिए, मान लीजिए एक stock आपका स्टॉप लॉस हिट करके बाहर जाता है तो उसमें एक नया stock ऐड कर लीजिए और फिर Portfolio का जो भी आंकड़ा है वो 4 कर लीजिए। मान लीजिए कोई stock टारगेट हिट करता है, उसे बुक करके बाहर आइए, फिर नेक्स्ट stock ले लीजिए। लेकिन टोटल जो stocks, नंबर ऑफ stocks है वो अगर आपको लगता है कि आप 4 अच्छी तरह से कर पाते तो आप 4 के ही साथ ट्रेडिंग कीजिए। तो इस तरह से इनिशियल बेसिस पे आपको Portfolio में stocks का भी सिलेक्शन करना चाहिए। और ये बात एक ध्यान में रखिए कि स्ट्रेटेजी अगर कौन सी आपको समझ में आती है, लगता है कि स्ट्रेटेजी अच्छी तरह से वर्कआउट हो रही है, तो खाली स्ट्रेटेजी के ही साथ ट्रेड नहीं करना चाहिए। उसमें आपको diversification, money management, risk management, risk reward, trailing stop loss, जो भी जितने भी रूल्स रहते हैं ना, पोजीशन साइजिंग, क्वांटिटी मैनेजमेंट, पूरा अप्लाई करके ही करना पड़ता है। इमीडिएट बेसिस पे आप आपके हिसाब से करते बैठेंगे ना, खाली स्ट्रेटेजी को देखकर, रिस्क रिवॉर्ड ना देखते हुए, क्वांटिटी मैनेजमेंट ना देखते हुए, मनी मैनेजमेंट मनी मैनेजमेंट को ना देखते हुए, तो आपको लॉसेस होते ही जाएंगे और आप वहाँ पे फिर कवर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन कवर तो नहीं हो पाएगा, लॉस ही बढ़ते जाएंगे। तो उसके वजह से अगर आप बिगिनर लेवल के लोग हैं तो जितना भी मैं बता रहा हूँ पहले वो सीखिए, उसे समझने की कोशिश कीजिए, और जब भी आपको कॉन्फिडेंस आता है तो पहले पेपर ट्रेड, पहले तो बैक टेस्टिंग ही करना है, समझ लेना है, फिर पेपर ट्रेड करना है, समझ में आता है तो फिर कम से कम क्वांटिटी में ट्रेडिंग करनी है और धीरे धीरे क्वांटिटी बढ़ा के बढ़ा के बढ़ाते बढ़ाते आपको उसमें ट्रेड करते जाना है, तो ये आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन उसके लिए जैसे कि मैंने बताया कि ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के साथ रिस्क मैनेजमेंट और जो भी मैंने अदर फैक्टर्स बताए थे उसे इंक्लूड करके ही करना है, तो ये आप कर पाएंगे। और उससे भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि डिसिप्लिन और पेशेंस। जो भी आपने रूल्स बनाए थे उसे पेशेंटली और डिसिप्लिन के साथ ही आपको फॉलो करना पड़ेगा, तो ही एंड रिजल्ट आपका अच्छा आएगा। आपके पास सब रूल है लेकिन आप उसे फॉलो ही नहीं कर पाते, तो उससे कुछ फायदा नहीं होगा। तो उसके लिए आपको डिसिप्लिन और जो हम कहते हैं ना पेशेंस, तो उसके ही साथ करना पड़ेगा, तो ये आपको सक्सेस मार्केट में आ जाएगा। तो दोस्तों ये एक मुझे आपके साथ डिस्कस करना था तो मैं बता चुका हूँ दोस्तों, मुझे लगता है आपको इससे ज़रूर फायदा हुआ होगा। तो चलिए दोस्तों, एज ए डिस्क्लेमर हम इस चैनल पे जो भी डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज है, तो आप इसे एजुकेशनल पर्पज ही कंसिडर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thank you.